नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. तो पहला आर्टिकल कह रहा है इसमें, Union Minister of State for Finance and Corporate Affairs Shri Anurag Anurag Singh Thakur launch six modules of short films of Investors Education and Protection Fund Authority I E P F A, जिसको बोला गया है हिसाब की किताब। जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं, state finance minister Anurag Singh Thakur, उन्होंने जो है एक शॉर्ट फिल्म्स का जो मॉड्यूल है वो लॉन्च किया है, जिसको बोला गया है हिसाब की किताब। ठीक है, ये मॉड्यूल किसका है? Investors Education and Protection Fund Authority का, I E P F A. Heidelberg Cement announced its intention to upgrade its plant on the Swedish island of the Gotland to become the world's first carbon neutral cement plant. Heidelberg Cement जो है कंपनी, उसने ये डिसाइड किया है कि जो स्वीडिश आइलैंड है वहाँ पर जो है वो वर्ल्ड की पहली carbon neutral cement cement plant बनाएगा। ठीक है, उड़ीसा गवर्नमेंट ने डोर स्टेप डिलीवरी स्टार्ट की है किसकी? ऑक्सीजन कंसनट्रेटर की, जिससे कि जो कोविड नाइन्टीन की वेव्स हैं उनसे ठीक तरीके से लड़ा जा सके। ठीक है दोस्तों, ऑक्सीजन ये उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर है वो कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो देश में युवा हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए और उनके एम्प्लॉयमेंट के लिए Maharashtra apprenticeship promotion scheme launch की जाएगी। महाराष्ट्र अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम। ठीक है, यूरोपियन कमीशन और जो आपका बिल गेट्स का फाउंडेशन है उन्होंने जो है मिलकर वन बिलियन डॉलर रेस करने का ठाना है। किसके लिए? जिससे कि लो कार्बन टेक्नोलॉजीज़ का डेवलपमेंट हो सके यूरोप में। ठीक है, और जो क्लाइमेट चेंज गोल्स हैं उनको अचीव किया जा सके। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपनी सहमति दे दी है किस चीज़ के लिए कि एक एग्रीमेंट साइन होना है cooperation in the field of mass media with S C O, उसके लिए जो है नरेंद्र मोदी जी ने अपनी सहमति दे दी है। नोवाक जोकोविच जो कि वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर हैं बैडमिंटन के, उन्होंने जो है बेलग्रेड ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीत लिया है। चलिए देखते हैं मेन आर्टिकल्स आज के। Significance of G seven summit for India क्या है? जी सेवन के बारे में मैंने जो है कल बताया था आपको, आप मेरा कल का current affairs देख लीजिए, वहाँ पर बता रखा है what is G seven, कितने मेंबर्स हैं इसके अंदर और क्या-क्या इसके मेन रोल्स हैं। तो जी सेवन जो है, अगर हम बताऊँ मैं मोटा मोटा, तो जो है ये वर्ल्ड की सेवन मोस्ट एडवांस्ड इकनॉमीज़ हैं जी सेवन। तो इस साल का जो जी सेवन समिट है वो यूके ने होस्ट किया है, ठीक है, होस्ट करेगा इस वीक में, और हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी पार्टिसिपेट करेंगे इसमें वर्चुअल समिट में, समिट में, ठीक है।
अब देखते हैं कि देखिए आखिर ये पार्टिसिपेशन क्यों इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा कि जो इंडिया है और जो वेस्ट पावर्स हैं उनके बीच में रिलेशन स्ट्रांग होगा। और इस समिट में ये भी चर्चा की जाएगी कि आखिर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस जो आया था 2008 में, उसके बाद क्या क्या चेंजेस हुए पूरे वर्ल्ड में, जैसे चाइना का राइज होना, division of power between West and the Europe in Trump years, या फिर नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के बीच में जो है किस तरीके से कोविड नाइन्टीन के बाद रिलेशन रहे हैं। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये समिट ऑर्गेनाइज किया जाएगा इस बार का। It is the first tour abroad, मतलब जो यूएस प्रेसिडेंट जो है ये पहला टूर है अब्रॉड पीएम प्रेसिडेंट बनने के बाद बाइडेन का, जो जाएंगे और बताएंगे कि ये कि हाँ अमेरिकन लीडरशिप कितनी स्ट्रॉन्ग है और वेस्ट जो है कलेक्टिवली काम करेगा पूरे वर्ल्ड के डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। और जी सेवन समिट इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जो है यूएस और यूरोप के साथ उनका रिलेशन और स्ट्रॉन्ग बने वो चाहते हैं। चलिए देखते हैं अगला article. On the occasion of World Environment Day, जो कि पाँच जून को मनाया गया, a new product category of green room air conditioner was launched on G E M, government e market place. क्या होता है मैं अपने पहले current affairs में बता चुका हूँ, आप जाके देखिए, आपको मालूम चलेगा what is G E M. Important है आर्टिकल, आप इसको मतलब जो सही से पढ़ लीजिए, what is G E M बहुत बार आता है। तो जी ई एम में जो है प्रोडक्ट लॉन्च किया है, ठीक है, ग्रीन रूम एयर कंडीशनर के तहत। और ये जो पार्ट है किसका होगा, सस्टेनेबल पब्लिक प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम का। तो अब ये क्या है भाई, एस पी पी क्या है, सस्टेनेबल पब्लिक प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम क्या है? It is a process by which public authorities seek to achieve the appropriate balance between the three pillars. तीन पिलर्स के बीच में एक बैलेंस बनाया जाए। वो तीन पिलर्स कौन से हैं, इकोनॉमिक, सोशल और एनवायरमेंटल, ठीक है। मतलब कि इकोनॉमिकली भी लॉस ना हो, सोशली भी हमें चीज़ें प्रोवाइड करनी है इस समाज को, और एनवायरमेंटली भी लॉस ना हो। जब भी कोई हम सामान प्रोक्योर करें तो ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना है हमें, ठीक है। ये तीन पिलर्स को बोला गया है triple bottle bottom line. UNEP ने जो है एक्टिवली प्रमोट किया है सस्टेनेबल पब्लिक प्रोक्योरमेंट को कि हर जगह, हर देश में, हर रीजन में और ग्लोबल लेवल पर जो है इसका पालन हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है, यूएसए ने ये डिसाइड किया है कि वो पंद्रह ओवरट्योर प्लेन्स परचेस करेगा, कहाँ, किससे, डेनवर बेस्ड स्टार्टअप बूम से। अब जान लेते हैं ये ओवरट्योर प्लेन्स क्या होता है, लेकिन उसको उससे पहले हम जान लेते हैं what is supersonic planes. Supersonic aircraft वो एयरक्राफ्ट होते हैं जो कि साउंड की स्पीड के से तेज़ ट्रेवल करते हैं, मतलब कि उनकी स्पीड अराउंड 900 किलोमीटर पर आवर होती है। बात समझ में आ रही है, जो नॉर्मल एयरक्राफ्ट है उनकी स्पीड से डबल स्पीड होती है सुपरसोनिक प्लेन्स की।
तो 1976 में पहली बार जो सुपरसोनिक प्लेन का यूज़ हुआ था, ठीक है, जो मेनली जो है मिलिट्री पर्पसेस के लिए यूज़ किया जाता था। लेकिन अब ये प्लान किया गया है कि जो है फॉर पैसेंजर कैरिंग ये प्लेन्स यूज़ किए जाएंगे और ओवर ट्योर प्लेन्स परचेज के, के बात है यूएसए की, जिसकी स्पीड तो जो है सुपरसोनिक प्लेन से भी डबल होगी, around eighteen eighteen hundred five kilometre per hour, Mach one point seven speed होगी इन प्लेन्स की, ठीक है। और ये एक बार में sixty five to eighty eight passengers carry कर सकते हैं और सिक्सटी थाउजेंड फीट तक वो जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आर्टिकल है, अभी अभी जो है थार डेजर्ट में दो फ्रांस के रिसर्चर ने कुछ लाइंस मिली हैं उनको डेजर्ट के अंदर, जिनको बोला जाता है जियोग्लिफ। ये लाइंस देखी गई हैं, ठीक है। ये जो लाइंस हैं जियोग्लिफ, ये लार्ज अनएक्सप्लेन्ड ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स हैं जो मेनली मैन मेड फीचर्स होते हैं। इससे पहले साउदर्न पेरू में भी देखा गया था, जो कि हज़ार स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ था ये लाइंस ऐसी जियोग्लिफ्स। अब जो है जो थार डेजर्ट में देखा गया है वो केवल जो है छः स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है ये लाइंस, ठीक है। अभी इस पर रिसर्च, रिसर्च जारी है कि देखिए इस लाइंस का क्या महत्व है, क्या इसका इम्प्लीकेशन हो सकता है, इसके बारे में अभी रिसर्च जारी है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है कि किन्नौर हिमाचल प्रदेश में जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बन रहा है, ठीक है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक, हाँ, तो उसके विरोध में लोग आगे सामने आ गए हैं, ठीक है। वो तो जो है जो भी बनता है प्रोजेक्ट इस टाइप का हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट, उसका विरोध लोग करते ही हैं। क्यों? क्योंकि जब भी ये प्लांट बनते हैं ऐसे तो उसमें जो है जो फॉरेस्ट की लैंड है, जो गांव वगैरह हैं, वो सब डूब जाते हैं, सबमर्ज हो जाते हैं पानी के अंदर। तो भाई जिनका अपना घर है, अपनी लैंड है, वो अगर जो चली जाएगी उनके हाथ से तो उनका विरोध करना जायज़ है। तो ये एक रन और run of the river project है, ठीक है, जो कि किस चीज़ पर फोकस रहेगा कि 88 मीटर से पानी गिरेगा और ड्यू टू ग्रेविटी उसके अंदर एनर्जी होगी, उस एनर्जी का यूज़ करेंगे for the generation of electricity. इस चीज़ के लिए 12 किलोमीटर लॉन्ग टनल भी बनाई जाएगी जिससे कि पानी को हम डाइवर्ट कर सकें। इस प्रोजेक्ट में ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जो है 295.93 हेक्टेयर लैंड की नीड पड़ेगी, जिसमें से जो है 270 हेक्टेयर के आसपास तो फॉरेस्ट लैंड है और 25.5 हेक्टेयर जो है प्राइवेट लैंड है। तो मतलब कि जो है आप समझ सकते हैं इस डैम के बनने के बाद जो है फॉरेस्ट एरिया कम हो जाएगा, ठीक। लेकिन गवर्नमेंट ये भी प्रयास करती है कि जो ये एरिया कम हुआ है इस, इतना ही या इससे ज़्यादा एरिया हम प्लांटेशन में इन्वॉल्व कर लें। चलिए देखते हैं अगला आर्टिकल। सुप्रीम कोर्ट ने ये माना है कि एनसीपीसीआर ने जो चेतावनी दी है उसमें इंटरवीन करे गवर्नमेंट। चेतावनी क्या दी है? एनसीपीसीआर की फुल फॉर्म है national commission for protection of child rights. तो उन्होंने ये चेतावनी दी है कि after second wave of Covid जो चिल्ड्रंस हैं, जो ऑर्फन हो गए हैं बच्चे जिनके पेरेंट्स नहीं रहे हैं या जो अबेंडन हो गए हैं चिल्ड्रंस, उन, उनका ध्यान उन पर ध्यान दिया जाए, क्योंकि ये देखा गया है कि जो सोशल मीडिया पर चिल्ड्रंस की जो अडॉप्शन की प्रोसेस है उसको सर्कुलेट किया जाने लगा है, जो कि इलीगल है according to the juvenile justice act. बात समझ में आ रही है? अब जान लेते हैं ये एक्ट क्या है। जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जो है 2015 में आया था। It is for comprehensively address children in conflict with law and children in need of care and protection. जो बच्चे मतलब जेल में हैं या किसी जुर्म का शिकार हुए हैं या किसी को केयर या प्रोटेक्शन चाहिए, उनके लिए जो है ये एक्ट आया था। ये मैंडेट करता है कि एक जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड एस्टेब्लिश हो और चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ एस्टेब्लिश हो हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जिसमें कम से कम एक जो है वुमेन मेंबर भी होनी चाहिए। इसके लिए कारा भी अपॉइंट किया गया था, central adoption and research authority was granted the status of statutory body to enable it to perform a function more effectively. जो अडॉप्शन का पर्पस है वो इफेक्टिवली परफॉर्म हो, उसके लिए कारा को जो है एक स्टैचुरी बॉडी बनाया गया था, मतलब कि एक्ट के तहत इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो ये इसके बारे में है। जो आपका चाइल्ड के इंस्टीट्यूशंस होंगे वो स्टेट गवर्नमेंट रन करेगी या फिर कोई वॉलेंट्री या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन रन कर सकती है, लेकिन ये ज़रूरी है कि वो मैंडेटरीली रजिस्टर्ड हो with the juvenile justice act, ठीक है, छः महीने के अंदर। तो ये था आपका जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में, इसको आप पढ़ लेना ठीक से। चलिए आगे बढ़ते हैं। चाइना ने अभी अभी होस्ट किया है, होस्ट करने वाला है टेन मेंबर्स जो हैं एशियान के, उनके फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग को होस्ट करेगा। तो अभी जो है एशियान को तीस साल पूरे होने वाले हैं। एशियान जो है एक मतलब बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुपिंग है फॉर चाइना ऑल्सो, और क्वाड इनिशिएटिव्स के लिए भी ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। चाइना ने अभी अभी क्वाड को बोला है एशियन नाटो को से रिप्रेजेंट किया है। अब एशियान क्या है जिसकी मीटिंग जो है चाइना होस्ट करने वाला है, तो एशियान जो है एक एसोसिएशन है साउथ ईस्ट एशियन नेशन का। साउथ ईस्ट एशिया जो है उनके जो नेशंस हैं उनका ये एक ग्रुपिंग है जो प्रमोट करता है political and social stability in the region and rising tension among the Asia Pacific post colonial states. तो उनके भी जो भी ये इश्यूज़ हैं वो करता है हैंडल एशियान कंट्रीज़। कौन कौन से मेंबर्स हैं वो देख लेते हैं। जो भी साउथ ईस्ट एशिया के मेंबर्स हैं वो उसमें कंट्रीज़ हैं वो मेंबर्स हैं, जैसे Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. ये कंट्रीज़ हैं, टेन मेंबर्स हैं एशियान में। एशियान की सिग्निफिकेंस क्या है इंडिया के लिए भाई, जैसे कि हम जानते हैं कि लद्दाख के स्टैंड ऑफ में चाइना का एग्रेसिव मूव रहा, तो उसको देखते हुए जो इंडिया की स्टैंड है उसको सपोर्ट चाहिए साउथ ईस्ट एशिया का, तो उसके लिए ये जो ग्रुपिंग है इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो है इंडिया की जो एक्ट ईस्ट एक्ट ईस्ट पॉलिसी है तो वो भी जो है साउथ ईस्ट एशिया कंट्रीज़ पे डिपेंड करती है, उनके साथ एंगेजमेंट कितना अच्छा है उस पर डिपेंड करती है। और इसके अलावा जो पैसिफिक रीजन में इंडिया चाहता है कि जो है हाँ भाई चाइना की जो जो इन्फ्लुएंस है उसे कम किया जा सके और ट्रेड में भी बूस्ट मिले, तो उसके लिए भी एशियन कंट्री इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो इंडिया का जो सागर विजन है, security and growth for all in the region, वो भी ज़रूरी है एशियन के साथ अच्छे रिलेशन बनाए रखने के लिए। चलिए देखते हैं अगला आर्टिकल। लैंडर्स जो हैं जैसे बैंक हो गए या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो 89,000 करोड़ का जो 22 बैड लोन्स है वो ट्रांसफ़र करेंगे किसमें, नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर, ठीक है। तो ये मतलब टारगेट है कि जो टू ट्रिलियन रुपीज़ के आसपास का बैड लोन ट्रांसफ़र करना है इन कम, इस कंपनी में, नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर। अब ये जान लेते हैं कि what is the national asset reconstruction company limited. ये सेटअप हुआ था, ठीक है ना, और 2021-22 में इसकी बात की गई थी कि जो भी लैंडर्स हैं वो अपना स्ट्रेस्ड एसेट, मतलब कि जो एनपीए बन चुका है या बनने वाला है, या उनको लगता है कि जो है कि इस, इस एसेट की रिकवरी पॉसिबल नहीं है, तो वो इसमें डाल सकते हैं national asset restructure reconstruction company limited. Actually इसको हम बैड बैंक के नाम से भी जानते हैं। ये ऐसा बैंक है जिसमें जो है डिफरेंट लैंडर्स की ऐसी प्रॉपर्टीज़ पड़ी होती हैं जो कि एनपीए हो चुकी हैं। तो इस बैंक का जो मेन प्लान है वो क्या है कि जो house the bad loans of 500 rupees crore and above, ठीक है, in a structure that will contain an asset reconstruction company and an asset management company to manage and recover dead asset. जो एसेट डेड हो चुके हैं उनको दोबारा से रिकवर करना। अब जान लेते हैं what is the asset reconstruction company. It is a specialised financial institution that buys the NPA from banks and financial institution so that they can clean up their balance sheet और जो उनके मेन काम है उन पर वो ध्यान दे सकें। जो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं वो रजिस्टर्ड होती हैं अंडर आरबीआई। तो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का मेनली काम यही होता है कि जो एनपीए होता है ना, वो जो एसेट एनपीए हो चुके हैं उनका, उनको लेना बैंक से और रिकवर करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है प्राण वायु देवता पेंशन स्कीम। ये क्या है? ये हरियाणा गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। जो ट्रीज 75 ईयर्स क्रॉस कर चुके हैं उनको ऑनर किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने जो है ह्यूमैनिटी के लिए बहुत अच्छा काम किया है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करी है, पॉल्यूशन रिड्यूस किया है। तो ऐसे ट्रीज आइडेंटिफाई किए जाएंगे by the involvement of local people. इसके अलावा हरियाणा ने ऑक्सीजन वैन शुरू किया है। इसका मतलब क्या है कि जो है different small pieces of land identify किए जाएंगे पूरे स्टेट के अंदर, जहां पर 3 करोड़ ट्रीज को प्लांट किया जाएगा, ठीक है। ये जो ऑक्सीजन वैन्स होंगी कुल मिला के जो है 10% एरिया कवर करेंगी हरियाणा का। और ये बात समझ में? तो ये था दोस्तों आज के आर्टिकल्स। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। अगर अच्छे लगे, लगे video please like this video, share this video, subscribe channel. Thank you, have a nice day.